प्यारे बच्चों नमस्कार। मैं डॉक्टर भुवन चंद्र तिवारी, प्रवक्ता जीव विज्ञान, आज आपके साथ कक्षा ग्यारहवीं की जीव विज्ञान विषय के पहले अध्याय जीव जगत के अध्ययन को जारी रखते हुए पिछली कक्षा में सीखे बिंदुओं की पुनरावृत्ति करेंगे तथा इस अध्याय के दूसरे भाग में विभिन्न अधिगम उद्देश्यों पर चर्चा करेंगे। बच्चों, हमने पिछली कक्षा में जीव विज्ञान और जीव शब्द की समझ विकसित की, जीव के विशिष्ट अभिलक्षणों का गहन आकलन और पहचान कैसे सुनिश्चित कर, करते हैं यह सीखा। हमने अपने देश की जैव विविधता के महत्व को समझने का प्रयास किया, नामकरण की द्विपदीय और त्रिपदीय प्रणाली को सीखा। इसके साथ साथ जैविक नामकरण के सार्वभौमिक नियमों को जाना कि किस प्रकार किसी जीव का वैज्ञानिक नाम लिखा जाता है। आइए अब हम जीव जगत अध्याय के दूसरे भाग में विभिन्न अधिगम बिंदुओं का अध्ययन करते हुए इन अधिगम उद्देश्यों को प्राप्त कर सकेंगे। छात्रों में जैविक वर्गीकरण की आवश्यकता और महत्व को गहन रूप से सोचने और समझने की क्षमता विकसित करना हमारा उद्देश्य रहेगा। छात्रों में प्रजाति की अवधारणा का आकलन और अपवादों के लिए समझ विकसित करना, जैविक वर्गीकरण के विभिन्न स्तरों का वर्णन करना, विभिन्न वर्गिकी संवर्ग की पहचान और उदाहरण के साथ उन्हें संबंधित करने की क्षमता विकसित करना, छात्रों में श्रवण कौशल, रचनात्मक कौशल और गहन सोच विकसित करना, छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और प्रकृति प्रेम विकसित करना, दैनिक जीवन में जीव विज्ञान से सहसंबंधित स्थापित करने की क्षमता विकसित करना। बच्चों, मानव सदैव विभिन्न प्रकार के जीवों के विषय में अधिक से अधिक जानने का प्रयत्न करता रहा है और विशेष रूप से उनके विषय में जो उसके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहे हैं। यदि हम इतिहास की बात करें तो आदि मानव को अपनी मूलभूत आवश्यकताओं जैसे भोजन, कपड़ा तथा आश्रय के लिए नए-नए स्रोत खोजने पड़ते थे। इसलिए विभिन्न जीवों के वर्गीकरण का आधार मानव ने उपयोग पर किया। तो जैविक वर्गीकरण क्या है, ये जानने का प्रयास करते हैं। समानता और भिन्नता के आधार पर जीवों को विभिन्न समूहों व उपसमूहों में वर्गीकृत करने की यह वैज्ञानिक प्रक्रिया है, जिसमें जीवों को दिखाई देने वाले गुणों के आधार पर सुविधाजनक वर्ग में वर्गीकृत किया जा सके।
यही विधि जैविक वर्गीकरण कहलाती है। उदाहरण के लिए पौधे, प्राणी, बिल्ली, कीट, कुत्ता आदि ये सब जीवों के उदाहरण हैं। क्या आपको पता है कि जीवों के वर्गीकरण में वैज्ञानिक मापदंडों का उपयोग सर्वप्रथम किसने किया था? सोचिए। बच्चों, जीवों के वर्गीकरण में वैज्ञानिक मापदंडों का उपयोग सबसे पहले अरस्तु ने किया था। ये वही अरस्तु हैं जिनको हम जीव विज्ञान का जनक कहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि जैविक वर्गीकरण का क्या महत्व है? क्यों करें हम जैविक वर्गीकरण? बच्चों, जैविक वर्गीकरण द्वारा जीवों की पहचान सुगम होती है, सुनिश्चित होती है। ये जीवों के विभिन्न समूहों में संबंध स्थापित करने में सहायक होता है। यह जीवों के विभिन्न समूहों में वंशावली संबंधों को समझने में भी सहायक होता है। इसी वर्गीकरण में हम वर्गिकी की बात करेंगे। वर्गिकी अर्थात वर्गीकरण का विज्ञान, इसको अंग्रेजी में टैक्सोनॉमी कहा गया है। ये जो टैक्सोनॉमिक शब्द है ये डी कैंडोल द्वारा दिया गया था। वर्गिकी अर्थात टैक्सोनॉमी विज्ञान की एक वह शाखा है जो जीवों की पहचान, जीवों के नामकरण और जीवों के वर्गीकरण से संबंधित है। क्या आपको पता है कि वर्गीकरण अर्थात या वर्गिकी अर्थात टैक्सोनॉमी का जनक कौन है? सोचिए। बच्चों, कैरोलस लिनायस को टैक्सोनॉमी का जनक कहा जाता है। अब हम चर्चा करेंगे कि ये जैविक वर्गीकरण पद्धति है क्या। जैसा कि आप जानते हैं, मानव प्रारंभ से ही विभिन्न प्रकार के जीवों के बारे में जानने का अभ्यस्त रहा है। विभिन्न प्रकार के जीवों की विविधता सहित उनके विषय में अध्ययन को वर्गीकरण पद्धति या सिस्टमेटिक्स कहते हैं। सिस्टेमेटिक्स लैटिन शब्द सिस्टेमा से लिया गया है, जिसका अर्थ है जीवों की नियमित व्यवस्था। वर्गीकरण पद्धति में जीवों की पहचान, उनका नाम, पद्धति तथा वर्गीकरण सुनिश्चित किया जाता है। वर्गीकरण पद्धति में जीवों के विकासीय संबंधों का भी ध्यान रखा जाता है। इसके प्रणेता रहे कार्ल लीनियस ने अपने पब्लिकेशन का शीर्षक सिस्टेमा नेचर चुना। वर्गिकी अर्थात वर्गीकरण विज्ञान को समझने के बाद अब हम वर्गिकी संवर्ग को समझने का प्रयास करते हैं।
वर्गीकरण एकल सोपान प्रक्रम नहीं है, पहली बात। दूसरा, इसमें पदानुक्रम सोपान होते हैं। प्रत्येक सोपान पद अथवा वर्ग को प्रदर्शित करता है। क्योंकि संवर्ग समस्त वर्ग की व्यवस्था है, इसलिए वर्ग की संवर्ग से कहा जाता है। सारे के सारे संवर्ग मिलकर के वर्ग की पदानुक्रम बनाते हैं। प्रत्येक संवर्ग वर्गीकरण की एक इकाई को प्रदर्शित करता है। वास्तव में ये एक पद है जिसे वर्गक या टैक्सॉन कहते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप फिर से समझिए एक उदाहरण के द्वारा। जैसे कीट जीवों के एक वर्ग को दिखाता है, इसमें एक समान गुण जैसे तीन जोड़ी संधिपाद, अर्थात तीन जोड़े उसमें टांगे होती हैं। इसका मतलब यह है कि कीट एक सुस्पष्ट जीव है जिसका वर्गीकरण किया जा सकता है, इसलिए इसे हम एक पद अथवा संवर्ग का दर्जा देते हैं। पद अथवा वर्गक, जिसको हम टैक्सॉन भी कहते हैं, वास्तव में वर्गीकरण के विभिन्न स्तर पर एक इकाई को बताता है। टैक्सॉन विभिन्न स्तर पर एक वर्ग को बताता है। कुछ उदाहरण द्वारा इसको समझिए, बहुत महत्वपूर्ण है, परीक्षा में भी इस पर प्रश्न आते हैं। पौधे एक टैक्सा है, गेहूं एक टैक्सा है, इसी प्रकार जंतु, स्तनधारी, कुत्ता, ये सभी टैक्सा के रूप हैं। अब एक उदाहरण आपको देते हैं। एक वाक्य है कि कुत्ता एक स्तनधारी प्राणी है। फिर से बोल रहा हूं, कुत्ता एक स्तनधारी प्राणी है। अब इस वाक्य को ध्यानपूर्वक देखिए और बताइए कि इस वाक्य में क्या-क्या टैक्सा है। बच्चों, हम ध्यान से देखेंगे तो हमें पता लगता है कि इस वाक्य में कुत्ता, स्तनधारी तथा प्राणी अलग-अलग स्तर पर एक टैक्सा है। ऐसा क्यों? क्योंकि कुत्ता एक स्तनधारी है और स्तनधारी एक प्राणी है, इसलिए प्राणी, स्तनधारी तथा कुत्ता ये विभिन्न स्तरों पर टैक्सा को प्रदर्शित करते हैं, अर्थात ये विभिन्न स्तर पर एक टैक्सा है। अब ये जो भी हमारे वर्ग हैं, जो संवर्ग हैं वर्गीकरण में, उनका हम अध्ययन करेंगे। इसमें हम शुरुआत करते हैं जगत, जिसको अंग्रेजी में किंगडम कहते हैं। उसके अब हम ये अवरोही क्रम में आ रहे हैं। उसके बाद संघ आता है जिसको फाइलम कहते हैं। यहाँ पर एक बात ध्यान देने की है कि पौधों में हम फाइलम शब्द या संघ शब्द इस्तेमाल नहीं करते, वहाँ पर हम इसको भाग कहते हैं या डिवीजन कहते हैं।
उसके बाद अवरोही क्रम में वर्ग आती है, जिसको अंग्रेजी में क्लास कहते हैं, गण जिसको अंग्रेजी में ऑर्डर कहते हैं, उसके बाद कुल जिसको फैमिली कहते हैं, वंश जिसको जीनस कहते हैं, और अंत में जाति या स्पीशीज का विकास हुआ है। पौधों तथा प्राणियों दोनों में स्पीशीज सबसे निचले संवर्ग में आती हैं। अब आप ये प्रश्न पूछ सकते हैं कि किसी जीव को विभिन्न संवर्गों में कैसे रखते हैं। तो किसी भी जीव को उसके गुणों के ज्ञान के आधार पर, अर्थात हम जो उसके गुणों का अवलोकन कर लेते हैं तो उसके आधार पर व्यष्टि अर्थात एक और समष्टि तथा समूह में रखा जाता है। अर्थात उसके वर्ग के गुणों का ज्ञान जीवों में समानता तथा विभिन्नता को पहचानने में सहायता करता है। अब हम सामान्य संवर्ग के बारे में जानेंगे। बच्चों, इससे पहले हमने सभी संवर्गों को अवरोही क्रम में देखा था, अब हम इसको आरोही क्रम में देखेंगे, अर्थात नीचे से ऊपर की ओर। स्पीशीज सबसे निचले संवर्ग में आती है। इसमें जीवों का वह वर्ग होता है जिसमें मौलिक समानता होती है, अधिक से अधिक गुण मिलते हैं। किसी भी स्पीशीज को उसमें समीपस्थ संबंधित स्पीशीज से उनके आकारिकीय अर्थात बाह्य आकार के विभिन्नता के आधार पर हम उन्हें एक दूसरे से अलग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए सोलेनम ट्यूबरोसम आलू है, जबकि इसके साथ साथ संबंधित स्पीशीज सोलेनम नाइग्रिम और सोलेनम मेलेंजेना है। एक और उदाहरण लेते हैं, पैंथेरा लियो जो शेर है और पैंथेरा टिग्रिस जिसको हम बाघ कहते हैं। बच्चों, मानव की जाति सेपियंस है जो होमो वंश में आता है, इसलिए मानव का वैज्ञानिक नाम है होमो सेपियंस। इसके बाद हम ऊपर की ओर बढ़ते हैं। स्पीशीज के बाद वंश आता है जिसको जीनस कहते हैं। ये संबंधित स्पीशीज का एक वर्ग है जिसमें स्पीशीज के गुण अन्य वंश में स्थित स्पीशीज की तुलना में समान होते हैं। वंश समीपस्थ संबंधित स्पीशीज का एक समूह है। आलू तथा बैंगन अलग-अलग स्पीशीज हैं, लेकिन ये सभी सोलेनम वंश में आती हैं। उदाहरण के लिए शेर पैंथेरा लियो, तेंदुआ पैंथेरा पार्डस तथा बाघ पैंथेरा टिग्रिस में बहुत से गुण हैं, वे सभी के सभी पैंथेरा वंश में आते हैं। वंश फेलिस बिल्ली पैंथेरा वंश से भिन्न है।
इससे ऊपर की ओर जब हम बढ़ते हैं आरोही क्रम में तो हम कुल की बात करते हैं, जिसको अंग्रेजी में फैमिली कहते हैं। कुल में संबंधित वंश समाहित होते हैं। वंश तथा स्पीशीज की तुलना में इसमें कम समानता पाई जाती है। वर्गीकरण का आधार पौधों के कायिक तथा जनन गुण के आधार पर होता है। उदाहरण के रूप में पौधे में तीन विभिन्न वंश जैसे सोलेनम, पिटूनिया तथा धतूरा को सोलेनेसी कुल में रखते हैं। प्राणी वंश जिसमें पैंथरा, जिसमें शेर, बाघ, चीता आते हैं, इसको फेलिस यानी बिल्ली के साथ फेलिडी कुल में रखते हैं। बिल्ली तथा कुत्ते में कुछ समानताएं तथा कुछ विभिन्नताएं हैं, इसीलिए उन्हें क्रमशः फेलिडी तथा कैनिडी कुलों में रखा गया है। और ऊंचे बढ़ते हैं अगले आरोही क्रम में गण है, जिसको अंग्रेजी में ऑर्डर कहते हैं। गण तथा अन्य उच्चतर वर्ग की संवर्ग की पहचान लक्षणों के समूहन के आधार पर की जाती है। गण में कुछ एक समान लक्षण वाले कुलों के समूह होते हैं। उदाहरण के लिए पादप कुल जैसे कॉन्वल्व्यूलेसी, सोलेनेसी को पॉलीसोनियलिस गण में रखा गया है। इसका मुख्य आधार पुष्पी लक्षण है। प्राणी कार्निवोरा गण में फेलिडी तथा फेनिडी कुलों को रखा गया है। अब हम और ऊपर बढ़ते हैं अगले सोपान में। वर्ग आता है जिसको अंग्रेजी में क्लास कहते हैं। वर्ग में सभी प्रकार के संबंधित गण समाहित हो जाते हैं। उदाहरण के लिए प्राइमेटा गण जिसमें बंदर, गोरिल्ला तथा गिबॉन आते हैं। कार्निवोरा गण जिसमें बाघ, बिल्ली तथा कुत्ता आते हैं, इन सभी को मैमेलिया वर्ग में रखा गया है। इसके अतिरिक्त मैमेलिया वर्ग में अन्य गण भी आते हैं। इससे उच्चतर संवर्ग की ओर जब हम बढ़ते हैं तो आता है संघ, जिसको हम फाइलम कहते हैं। संघ में उच्चतर संवर्ग जिसमें जंतु जैसे मछली, उभयचर, सरीसृप, पक्षी तथा स्तनधारी वर्ग आते हैं। एक समान गुणों जैसे पृष्ठ रज्जु, नोटोकार्ड तथा पृष्ठीय खोखला तंत्रिका तंत्र होने के कारण कॉर्डेटा संघ में रखा गया है। पौधे में इन वर्गों जिनमें कुछ ही एक समान लक्षण होते हैं, इनको उच्चतर संवर्ग भाग अर्थात डिवीजन में रखा गया है। सबसे ऊपर पहुंचते हैं, वहाँ जगत है जिसको हम किंगडम कहते हैं। उच्चतम संवर्ग जगत में जंतु वर्गिकी तंत्र में विभिन्न संघों के सभी प्राणियों को एक अलग जगत एनिमेलिया में रखा गया, जबकि पादप जगत में विभिन्न भाग अर्थात डिवीज़न के सभी पौधों को प्लांट जगत, पादप जगत में रखा गया है। बच्चों, वर्गिकी वैज्ञानिकों ने इन पदानुक्रम में उपसंवर्ग भी बताए गए हैं। इससे विभिन्न टैक्सा का उचित वैज्ञानिक स्थान देने में सुविधा होती है। प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हमने जो सीखा है उसकी एक बार त्वरित पुनरावृत्ति कर लेते हैं और मैं आपसे ये आशा करता हूँ कि आपने जैविक वर्गीकरण की आवश्यकता और महत्व को गहन रूप से सोचने और समझने की क्षमता आज विकसित कर ली होगी। प्रजाति की अवधारणा का आकलन और अपवादों के लिए समझ भी आपने विकसित कर ली होगी। मुझे आशा है जैविक वर्गीकरण के विभिन्न स्तरों का वर्णन कर पाएंगे। विभिन्न वर्गिकी संवर्ग की पहचान और उदाहरण के साथ उन्हें संबंधित करने की क्षमता भी आपने विकसित कर ली होगी, ऐसा मैं आपसे उम्मीद करता हूँ। अब हमने जो कुछ भी आज पढ़ा है इसका आकलन होना चाहिए। इसके लिए थोड़ा आपको गृह कार्य दे रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि आप इसको अवश्य करेंगे। पहला प्रश्न है कि आप अपने घर के आसपास के क्षेत्र का अन्वेषण करें, उनको देखें ध्यान से और वहाँ रहने वाले किन्हीं भी पांच जीवों की पहचान करें। ये बड़ा मुश्किल नहीं है आपके लिए, उन्हें अलग-अलग संवर्गों में आप रखें। दूसरा प्रश्न पहले प्रश्न से संबंधित है। उपरोक्त प्रश्न एक में आपने जो पांच जीव पहचाने हैं उनके वैज्ञानिक नाम आप लिखेंगे। तीसरा प्रश्न है, जैविक वर्गीकरण का इतिहास पढ़ें तथा जैविक वर्गीकरण का विकास कैसे हुआ, इन्हें आप अपने शब्दों में लिखें। अब हम अगली कक्षा में इस अध्याय के जो बाकी बचे हुए भाग हैं वो उनका अध्ययन करेंगे और उसमें विशेषतः वर्गिकी सहायता साधनों का आप एक बार स्वाध्याय कर लें, एक बार पढ़ लें, फिर हम उसका जब अगली कक्षा में मिलेंगे तो विस्तार से अध्ययन करेंगे। आप इन्हें एक बार फिर से कह रहा हूँ, भली भांति पढ़ लीजिएगा। प्यारे बच्चों, मैं आशा करता हूँ आज आपको अच्छा लगा होगा। आपने आसपास जितने भी प्राणी हैं उनके वैज्ञानिक नाम किस प्रकार दिए जाते हैं ये आप पहले जान चुके हैं, लेकिन वैज्ञानिक नाम आप जान पाए होंगे। अभ्यास करते रहिएगा, प्रसन्न रहिए, स्वस्थ रहिए। फिर मिलेंगे। धन्यवाद।